नमस्कार, ask Ashwanijee YouTube channel के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि अकाशिक रिकॉर्ड और हमारे कर्म के साथ क्या संबंध है। कई लोगों ने मुझे ये सवाल पूछा कि आपका ये जो divya drishti अकाशिक रिकॉर्ड कोर्स है, इसका हम अपने जीवन में कैसे उपयोग कर सकते हैं। और कई लोगों ने मुझे ये पूछा कि अक्सर हमने तो ये सुना है कि एवरीथिंग इज डेस्टाइंड, सब कुछ निर्धारित है, हम उसको बदल नहीं सकते, तो फिर अकाशिक रिकॉर्ड को रीड करके भी फायदा क्या है। तो आज आपको इस वीडियो में मैं बड़े सिस्टमेटिकली, लॉजिकली आपको ये समझाऊंगा कि कैसे आप अकाशिक रिकॉर्ड का उपयोग कर सकते हैं। खैर, हम सभी जानते हैं कि मोबाइल में हम जीपीएस का उपयोग करते हैं। हमें कहीं जाना होता है तो हम जीपीएस को ऑन करते हैं मोबाइल में, तो मोबाइल का स्क्रीन के ऊपर हमारा, हम जहां पर अभी वर्तमान में हैं और जहां पर हमें जाना है, मतलब कि जो हमारा डेस्टिनेशन है वहां तक का पूरा रूट मोबाइल में एक ब्लू रंग की लकीर से दिखाया जाता है। जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पर अभी हैं और आपको कहीं जाना है, मान लीजिए आप अभी मुंबई में हैं और आपको पूना जाना है, और आपने जैसे ही मोबाइल में जीपीएस को ऑन किया तो आपके मोबाइल में जो है आपके वर्तमान लोकेशन से ऐसे ऐसे जिग जैग जिग जैग जो भी इस तरह से होगा, और ये आपका जो डेस्टिनेशन यहाँ पर दिखाया जाएगा, है ना, ब्लू रंग की लाइन से। और मान लीजिए कुछ किलोमीटर के बाद कोई रुकावट है, कोई बड़ा ट्रैफिक जाम लगा हुआ है या और अन्य कोई रुकावट है, रास्ते पे कोई काम चल रहा है, और तो आपका जीपीएस क्या करेगा, आपका जीपीएस जो है आगे वहां पर उतना जो है वहां लाल रंग से, ऐसा लाल रंग से हाईलाइट करके आपको दिखाया जाएगा। ठीक है, उतना ही नहीं, लेकिन आपका जीपीएस क्या करेगा, जीपीएस जो है वो आपको ये सुझाव भी देगा कि यदि यहां से, इस जंक्शन से, ये जो पॉइंट है यहां से अगर कोई दूसरा वैकल्पिक मार्ग संभव है, ध्यान से सुनिएगा, तो ये वैकल्पिक मार्ग को अगर आप चुनते हैं तो यहां से आप इस ट्रैफिक को अवॉइड करके यहां पर उसी रास्ते पे वापस आ सकते हो, जिसको कहते हैं रीरूट। आपका जीपीएस जो है आपको रीरूट करके बता देता है। अब ये संभव है कि ये अगर आप इस रास्ते से जाते तो यहाँ का रास्ता मान लीजिए 20 किलोमीटर है यहाँ से यहाँ तक का, और अगर ये रास्ते ले, रास्ता लेते मान लीजिए दूसरा रूट लेते तो हो सकता है ये रास्ता शायद आपको 30 किलोमीटर पड़े, मतलब 10 किलोमीटर ज्यादा लंबा हो। लेकिन यहाँ पर देखिए, अगर आप इस रास्ते से जाते तो इस ट्रैफिक जाम में फंसते, आपको बहुत सारा कष्ट का सामना करना पड़ता।
और इस रास्ते से आप जाओगे 30 किलोमीटर है, लेकिन समय शायद उतना ही लगेगा, या तो हो सकता है उससे जल्दी आप अपने गंतव्य पे पहुंच जाओ। ये तो मैंने आपको जीपीएस का उदाहरण दिया। अक्सर हम इस तरह से जीपीएस का उपयोग करते हैं और जीपीएस हमें अपने डेस्टिनेशन तक जाने के लिए इस तरह से मदद करता है। रास्ते में यदि कोई रुकावट है तो ये भी करता है। सवाल ये है कि हमारे जीवन की जो जर्नी है, हमारे जीवन में भी हमें बहुत सारी चुनौतियां आती हैं। क्या ये संभव है कि हमारे जीवन में कोई ऐसा सिस्टम हो जिसका हम बिल्कुल जीपीएस की तरह उपयोग कर सकें और जीवन में आने वाली चुनौतियों के बारे में पूर्व जानकारी प्राप्त कर सकें, और यदि संभव हो तो हम कोई वैकल्पिक मार्ग चुनकर उस आने वाली चुनौती को टाल सकें? ये संभव है? जी हाँ, ये बिल्कुल संभव है। और अगर मैं सच कहूं तो ये Akashic रिकॉर्ड कोर्स जो हमारा है, divya drishti Akashic रिकॉर्ड कोर्स, अपने आप में मान लीजिए है जीजीएस, गॉड्स गाइडेंस सिस्टम। बाकी जो जानवर है इंसान के अलावा, उस जानवरों को परमात्मा ने केवल और केवल इंस्टिंक्ट दिया है। आपने देखा होगा कि एक हमिंग बर्ड जो है, जो घोंसला बनाता है, आपने देखा होगा कैसे तिनके ला के एक बढ़िया सा सुंदर सा घोंसला बनाता है। आप जब यहाँ पे वीडियो पे देख रहे होंगे कि कैसे ये हमिंग बर्ड जो है घोंसला बनाता है। उतना ही नहीं, लेकिन उन्होंने अपने घोंसले में दो कंपार्टमेंट भी बनाए हैं और बैठने के लिए एक झूले जैसा या बालकनी मान लीजिए वैसा भी बनाया है। अब सवाल ये आता है कि इनके पास तो कोई इंटेलेक्ट यानी कि बुद्धि नहीं है, तो कैसे ये घोंसला बनाता है? ये जो घोंसला बनाता है इंस्टिंक्ट के जरिए, मतलब कोई ऐसी अज्ञात शक्ति है जो सारे जीवों को मदद कर रही है, और ये हमिंग बर्ड जो है वो उसी इंस्टिंक्ट का उपयोग करके घोंसला बनाता है। और हम इंसानों को परमात्मा ने इंस्टिंक्ट के अलावा इंटेलेक्ट भी दिया है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम जैसे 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 हम इवॉल्व होते गए, हमने अपना इंटेलेक्ट का उपयोग करना शुरू किया, लेकिन अपने इंस्टिंक्ट का उपयोग करना हम भूल गए। हम अपने इंस्टिंक्ट और इंटेलेक्ट ये दोनों को कैसे समन्वय किया जाए ये हम भूल गए। तो आइए इसे समझते हैं कि कैसे हम इसका उपयोग कर सकते हैं और कैसे और क्यों आपके लिए ये divya drishti Akashic रिकॉर्ड कोर्स करना जरूरी है और उससे आपके जीवन में क्या लाभ हो सकते हैं, ये हम बड़े डिटेल से समझेंगे। तो कैसे हम Akashic रिकॉर्ड के जरिए डिवाइन गाइडेंस को प्राप्त कर सकते हैं और कैसे हमारे जीवन में आगे जो भी चुनौतियां आने वाली है उसकी पूर्व जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, उनको टाल सकते हैं, या तो उनके लिए अपने आप को तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इस चित्र में आपको एक मोमबत्ती दिख रही है और ये जो है मोमबत्ती की ज्योत है और ये रोशनी का एक दायरा है। अब जरा सोचिए, मान लीजिए पांच रुपए या दस रुपए का एक सिक्का फर्श पर यहाँ पर पड़ा है जो कि इस रोशनी के दायरे के बाहर है। जाहिर सी बात है वो सिक्का हमें नजर नहीं आएगा। तो यदि आप इस मोमबत्ती को, की ज्योत को बड़ा करते हैं या इसके दायरे को बढ़ाते हैं, मोमबत्ती को हाथ में उठा के थोड़ा ऊपर करते हैं तो ये दायरा बढ़ता है और जो छोटी सी चीज या जो सिक्का पांच रुपए या दस रुपए का जो रोशनी के दायरे के बाहर था वो भीतर आ जाता है और हमें नजर आता है। ठीक वैसे ही हमारी जो चेतना है, अगर हम कहें कि ये मोमबत्ती जो है हमारे शरीर की तरह है और हमारा मोमबत्ती के अंदर जो धागा होता है वो हमारे दिमाग की तरह है और ये ज्योत है वो है हमारी सोल, आत्मा, और जो रोशनी का दायरा है वो है आत्मचेतना। जब तक हमारी आत्मचेतना का दायरा सीमित है तब तक हमें हमारे जीवन के ऐसे बहुत सारे सवाल, ऐसी बहुत सारी समस्याओं का समाधान हमें नहीं मिलता है। लेकिन कहते हैं कि सारी समस्याओं का समाधान अवकाश में, स्पेस में मौजूद है। जैसे हमारे शरीर के डीएनए में हमारे स्वास्थ्य के बारे में सारी जानकारी होती है, वैसे ही स्पेस यानी कि अवकाश इज डीएनए ऑफ यूनिवर्स. आकाश में पूरे ब्रह्मांड की जानकारी है, लेकिन ये जानकारी जो है शब्दों की भाषा में नहीं है, फ्रीक्वेंसी की भाषा में है। और हम ये सीख सकते हैं कि कैसे इस फ्रीक्वेंसी के साथ अपने दिमाग को ट्यून किया जाए और कैसे उसे डिकोड किया जाए। और यही हम इस हमारे कोर्स में मेथड सिखाते हैं, टेक्निक सिखाते हैं कि कैसे आप इस फ्रीक्वेंसी को ग्रास्प करके कैसे डिकोड कर सकते हैं। और इसके लिए कोई ध्यान वगैरह करने की आवश्यकता नहीं है। कई लोग हमें पूछते हैं कि इसके लिए क्या हमें ध्यान करना जरूरी है, हमसे तो ध्यान नहीं होता है, तो क्या हम इस अकाशिक रिकॉर्ड को एक्सेस कर पाएंगे? सबसे बड़ी खुशी की बात यही है कि ये जो कोर्स में आपको मेथड सिखाई जाती है उसमें कहीं पर भी ये आवश्यक नहीं है कि आपको ध्यान करना आना चाहिए या आप ध्यान करते होने चाहिए। अगर आप ध्यान नहीं भी कर पाते तब भी इसमें सिखाए जाने वाली मेथड्स का उपयोग कर सकते हैं। तो दरअसल में सच्चाई यह है कि हमारी जो जीवन की जो जर्नी है वो दोहरी है, दो प्रकार की हमारी जर्नी है। जैसे आप यहाँ पर इस स्लाइड में देख रहे हैं कि हम पैदा हुए, पहले हम पशु के रूप में थे, आदि मानव के रूप में थे, धीरे धीरे इंसान की चेतना, इनकी बुद्धि विकसित हुई और जैसे जैसे हमारी चेतना एक्सपांड होती है, विकसित होती है और हम जीवन में परमात्मा के सानिध्य का अनुभव करते हैं, आत्म साक्षात्कार का, मोक्ष का, nirvana का अनुभव करते हैं। ये एक कंसेप्ट हमको मालूम है, लेकिन ये कंसेप्ट दरअसल में सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन इसको प्रैक्टिकली अगर समझें और इसमें हमें अकाशिक रिकॉर्ड क्या मदद कर सकता है, ये जानना बहुत जरूरी है।
तो जो हमने ये एग्जाम्पल समझा था कि मोबाइल के जीपीएस में हमारे गंतव्य तक का पूरा रास्ता दिखाया जाता है, जहां पर ट्रैफिक जाम होता है या कुछ अवरोध है तो लाल रंग से हाईलाइट करके दिखाया जाता है, और यदि कोई अल्टरनेट रूट पॉसिबल है तो वो भी हमें सूचित किया जाता है। ठीक इसी तरह हम अकाशिक रिकॉर्ड को हमारे जीवन में जीजीएस की तरह उपयोग कर सकते हैं। आगे अभी आपको एक दूसरा उदाहरण अगर मैं देकर समझाऊं कि जो मैंने आपको मोमबत्ती वाला एग्जाम्पल दिया था, मान लीजिए कि एक इंसान की जीवन की जो पूरी जर्नी है, है ना, जन्म से लेकर मृत्यु तक की, अगर उसको एक लकीर में हम दर्शाएं तो ये हो गया मान लीजिए बर्थ, है ना, और मृत्यु। तो जन्म और मृत्यु के बीच का जो अंतर है उसको हम कहते हैं लाइफ जर्नी। लाइफ जर्नी, जीवन की जर्नी। अभी हम जीवन की जर्नी में जो आगे बढ़ते हैं, बढ़ते कैसे हैं? हमारे कर्मों के जरिए। हम जो कर्म करते हैं उसके आधार पर हमें जीवन में उस तरह से जो है परिणाम मिलते हैं। कहते हैं कि जैसा हम सोचते हैं वैसा ही हमारा जीवन होता है, लेकिन सोच हमारी जो है वो हमारे कर्मों में तब्दील हो जाती है। तो मान लीजिए एक इंसान जो आज से मान लीजिए 20 साल के पहले पैदा हुआ था और अभी ये यहाँ पर है, मान लीजिए अभी ये यहाँ पर है और उनकी आयु है 20 साल। 20 साल की उम्र में इंसान कभी करीब करीब अपने करियर के बारे में सोचता है, अपने जीवन की कामयाबी के बारे में सोचना वो शुरू करता है। कोई व्यवसाय को अपनी आजीविका के रूप में चुनने का निर्णय करीब 20 से 21 साल की उम्र में वो करता है और उसी के आधार पर आगे उनको जीवन में जो है कामयाबी मिलती है। अब देखिए होता क्या है, हम जैसे मैंने आपको हमिंग बर्ड का उदाहरण दिया था कि वो घोंसला बनाता है, केवल इंस्टिंक्ट का उपयोग करता है। और हमारे जीवन में ये बहुत जरूरी है कि अगर हम वाकई में जीवन में एक कामयाब इंसान बनना चाहे और एक उत्कृष्ट जीवन जीना चाहे तो हमें तीन चीजों का ध्यान रखना जरूरी है, और वो है इंटेंशन, ध्यान रहे, attention and awareness. Intention, attention and awareness, ये हमें परमात्मा ने दिया है, हमें सोचने की ताकत दी है। बाकी जानवरों को सोचने की शक्ति नहीं दी है, वो केवल उनको इंस्टिंक्ट दिया है और इंसान को जो है मन दिया है, इसलिए हमें मानव कहा जाता है, जिन्हें सोचने की शक्ति दी है, जिनको मन की शक्ति दी है। तो हम इंटेंशन कर सकते हैं, मतलब कोई इच्छा कर सकते हैं।
और हम अपनी इच्छा के ऊपर अपनी चेतना की शक्ति को फोकस कर सकते हैं, उनके ऊपर ध्यान दे सकते हैं। अटेंशन और अवेयरनेस, मतलब अपनी जागृत रूप से अपनी चेतना का हम उपयोग कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि यही चीजों का हम उपयोग ढंग से नहीं कर पाते। और इस वजह से क्या होता है कि जो हमें तीन चीजें और भी हैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि बाकी जानवरों को केवल इंस्टिंक्ट दी है और हमें इंस्टिंक्ट के साथ में इंटेलेक्ट भी दिया है, इंटेलेक्ट यानी कि बुद्धि, और हमें इंट्यूशन भी दिया है। बाकी जानवरों को भी दिया है, लेकिन हमको कुछ विशेष दिया है, इंट्यूशन। बाकी जानवर जो है उनमें से क्या है, कुछ ना कुछ एक सेंस की शक्ति उनको विशेष रूप से दी गई होती है। जैसे कुत्ते को सूंघने की शक्ति हमसे ज्यादा दी है, उल्लू जो है रात को अंधेरे में भी देख सकता है। लेकिन इंसान को हमारी जो ये पांचों इंद्रियां हैं, आंख, स्मेल, स्वाद, स्पर्श और कान से जो सुनते हैं, उस पांचों इंद्रियों को मिलाकर एक और सेंस दी है जिसको हम कहते हैं सिक्स्थ सेंस। और सिक्स्थ सेंस के जरिए ही हम इंट्यूशन वगैरह का उपयोग करते हैं। हमें जीवन में चाहिए ये इंटेंशन, अटेंशन, अवेयरनेस और इंस्टिंक्ट, इंटेलेक्ट, इंट्यूशन, ये सभी को हम इंटीग्रेट कर पाएं, ये बहुत जरूरी है। और ये इंटीग्रेट कैसे होगा? जब जैसे मोबाइल में आप जीपीएस ऑन करते हो तभी आप ये इस तरह से आप बिना किसी तकलीफ के अपने गंतव्य पर पहुंचते हो। और इसी तरह जीवन में यदि आपने जीपीएस का उपयोग किया है, जीपीएस का उपयोग किया है तो आप बिना किसी कष्ट के जीवन में एक उत्कृष्ट और कामयाब जीवन को प्राप्त कर सकते हैं। ऐसा कहते हैं कि जीवन में pain is essential but suffering is optional. Pain जरूरी है, चुनौतियां आनी चाहिए, लेकिन जीवन में कष्ट नहीं होने चाहिए। और जब जीवन में चुनौतियां आती है तो परमात्मा हमें उस चुनौतियों को कैसे निपटना उसके बारे में भी हमें संकेत देता है, हमारा मार्गदर्शन करता है। लेकिन ये मार्गदर्शन जो है शब्दों की भाषा में नहीं है, फ्रीक्वेंसी की भाषा में है। तो कैसे हम अपने जीवन में उसका उपयोग करते हैं? अस-, अगर उसी उदाहरण को मैं अगर वापस दिखाऊं कि जो जीवन की जर्नी की मैंने बात करी थी, बर्थ एंड डेथ की, उसी को समझते हैं। ओके, जो मैंने अब जरा समझिए कि मोमबत्ती का जो मैंने उदाहरण दिया था और मैंने आपको जो स्लाइड दिखाई थी कि इंसान पहले पशु था, फिर आदि मानव के रूप में जैसे जैसे उनकी चेतना विकसित होती गई, इंटेलेक्ट विकसित होता गया और धीरे धीरे आज हम एक बुद्धिजीवी के रूप में जीवन जी रहे हैं। इतनी सारी खोजें हमने की है और हमारा जीवन आज इतना बेहतरीन है। और जब हमारा एक आध्यात्मिक उन्नति होती है, स्पिरिचुअल awakening होती है, तो हम अपने जो है आत्म साक्षात्कार का भी अनुभव करते हैं। तो ये चेतना का विकसित होना मतलब क्या है? चेतना का विकसित होना मतलब ये है कि यदि मान लीजिए कि जैसे मैंने बताया था कि एरोप्लेन जो है जब टेक ऑफ करता है तो पहले रनवे पर दौड़ता है थोड़ा, फिर धीरे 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 ऊपर उठना कर शुरू करता है। वैसे ही हमारी जो जीवन में जर्नी है, हम चेतना को अलग-अलग स्तर पे उपयोग करते हैं, भौतिक स्तर पे करते हैं। तो मान लीजिए कोई इंसान जो है यहाँ पर है, ठीक है, और इनकी एज है 20 साल, जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। अभी उन्हें कुछ निर्णय लेने हैं, लेकिन वो उनकी चेतना का जो स्तर है बहुत ही ग्रॉस बॉडी लेवल पे है। अगर ये मान लें ये इंसान एक मोमबत्ती है, ओके, ऐसा मान के चलते हैं, और उनकी चेतना का दायरा, जैसे मोमबत्ती की रोशनी के दायरे के बारे में हमने समझा था, वो इतना ही है। तो अभी उनके जीवन में इतना जो डिस्टेंस है उसमें जो जानकारी है वही उनको पता है। मतलब जैसे इस कमरे में मैं खड़ा हूं और मेरी चेतना का दायरा सीमित है, तो इस कमरे में जो है वही मुझे पता है। लेकिन अगर ये इंसान मान लीजिए, अगर ये मान के चलें कि एक रोड है, एक रूट है, और ये इंसान किसी ड्रोन कैमरे से, यहाँ पर कोई ड्रोन कैमरा है और ड्रोन कैमरे से वो नीचे सारा एक मोबाइल पे देख रहा है। जो जीपीएस में भी तो वही होता है ना, सैटेलाइट के जरिए आपको रूट दिखाया जाता है। तो यहाँ पर एक्सपांडेड कॉन्शियसनेस और एक्सटेंडेड कॉन्शियसनेस क्या है, ये कंसेप्ट को समझने के लिए हम एक ड्रोन के उदाहरण का सहारा लेते हैं। मान लीजिए इंसान अपनी चेतना शक्ति से अपने दिमाग को एक ड्रोन कैमरे की तरह उपयोग कर सकता है। तो अगर मान लीजिए ड्रोन कैमरा है तो जाहिर सी बात है इतनी ऊंचाई से वो उसकी चेतना का दायरा करीब करीब इतना होगा। तो जैसे जैसे वो ड्रोन को और ऊपर लेके, लेके जाएगा और ऊपर लेके जाएगा तो ये दायरा जो है बढ़ते जाएगा, ये दायरा जो है बढ़ते जाएगा। तो जैसे जैसे उसकी चेतना विकसित होती जाएगी वैसे वैसे उनके जीवन के अंदर जो भी पहले उनको नहीं पता था, जो मैंने आपको उदाहरण दिया था कि एक सिक्का जो है रोशनी के दायरे के बाहर पड़ा है, नहीं दिखता है, लेकिन जैसे वो दायरे के भीतर आएगा वो दिखने लगता है। तो वैसे ही जब आप अकाशिक रिकॉर्ड की मेथड्स को उपयोग करते हो, आपकी चेतना विकसित होती है, तो आपको आपके जीवन में आने वाली जो भी घटनाएं हैं, चुनौतियां हैं, उनकी पूर्व जानकारी आप प्राप्त कर सकते हो और जहां संभव हो आप वैकल्पिक कर्मों का चयन कर सकते हो। वैकल्पिक कर्म मतलब देखिए होता क्या है, जीवन में जो भी घटना घटती है उसका दो है पर्पस होता है, CauseAndEffect. उसका इंपैक्ट है ये है कि कोई निर्णय आपने पहले लिया था और उसकी वजह से आज आपके जीवन में कष्ट है, तो पहले जो निर्णय लिया था वो है कॉज, और अभी जो आपको कष्ट है वो है इफेक्ट, CauseAndEffect. तो आज आप वर्तमान में कोई ऐसा कर्म करने वाले हो कि जो कि आपके आने वाले जीवन में एक कष्ट का कारण बनने वाला है, तो यदि आप अकाशिक रिकॉर्ड की मेथड्स को उपयोग करते हो तो आपको ये पता चल सकता है कि यदि आपने ये निर्णय लिया तो आगे ऐसा हो सकता है। जैसे आपको जीपीएस में पता चलता है कि हाँ यदि आगे ट्रैफिक जाम है तो यदि ये रास्ता आपने चुना तो आप ट्रैफिक जाम को अवॉइड कर सकते हो। भले ही 10 किलोमीटर की दूरी लंबी है, लेकिन बिना कष्ट के आप अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच सकते हो। वैसे ही अकाशिक रिकॉर्ड को आप ये जो मैंने आपको बताया इंटेंशन, अटेंशन और अवेयरनेस, और, और जो मैंने आपको बताया था यह है इंस्टिंक्ट। इंस्टिंक्ट हमको भी दी है, हमको भी कई बार आपने अनुभव किया होगा बिना वजह आपको घबराहट हो रही है, बेचैनी हो रही है और आप कहते हैं कुछ बुरा होने वाला है, ऐसा लग रहा है। और जब कोई बुरी घटना होती है आपके जीवन में तब आप कहते हैं आज सुबह से ही मुझे ऐसा हो रहा था। ये क्यों हुआ? क्योंकि इंस्टिंक्ट की वजह से। और इंटेलेक्ट दी है हमको, बुद्धि दी है, इंटेलेक्ट, और हमको परमात्मा ने एक इंट्यूशन की पावर दी है जिसको हम सिक्स सेंस कह सकते हैं, इंट्यूशन। मैंने बताया ना कि बाकी सभी जानवरों को भी दी है, लेकिन हमको विशेष दिया है। सभी जानवरों को तो एक ही सेंस की पावर दी है, हमको पांचों सेंसेस को मिला के एक सिक्स सेंस दी है। तो divya drishti अकाशिक रिकॉर्ड कोर्स अपने आप में एक ऐसा अद्भुत कोर्स है कि इस टेक्निक के जरिए, इसकी मेथड्स के जरिए आप ये इंटेंशन, अटेंशन, अवेयरनेस और इंस्टिंक्ट, इंटेलेक्ट, इंटेंशन, इंट्यूशन को आप जो है इंटीग्रेट कर सकते हैं अपने जीवन में। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप अपने जीवन में आने वाली चुनौतियों को पूर्व जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, उसके लिए तैयार कर सकते हैं, उसको टाल सकते हैं, अपने कर्मों का चयन कर सकते हैं, CauseAndEffect का पता कर सकते हैं। जो हम समझते हैं कि कार्मिक जो सिद्धांत है कि आज हमने जो कर्म करते हैं जिसको हम क्रियामान कर्म कहते हैं, उसी के आधार पर हमारे आगामी कर्म तय होते हैं और आगामी कर्म के आधार पर ही प्रारब्ध कर्म होता है। तो पहले से ही अगर हम ये चेतना को विस्तृत करके, एक्सपांड करके अगर हम पता लगा लेते हैं कि आगे मेरी ट्रेजेक्टरी में, जीवन की जर्नी में कौन-कौन से ऐसे कर्म हैं जो मुझे नहीं करने हैं, या कौन से कर्म ऐसे जो कर रहे हैं, उसको बोलते हैं लूप। जैसे कौन सा ऐसा आगे रास्ते में कौन सा ऐसा जंक्शन है जहां से हम रीरूट कर सकते हैं ताकि उस ट्रैफिक जाम को अवॉइड कर सकते हैं। वैसे ही आप अपने जीवन में ये पता कर सकते हो कि ऐसा कौन सा डिसीजन, ऐसा कौन सा कर्म आप करें ताकि जीवन में उस आने वाली चुनौती को आप अवॉइड कर सकें। ये बिल्कुल संभव है। तो जो आप लोगों ने सवाल पूछा था, मुझे उम्मीद है, मुझे I am sure कि मैंने आपको भली भांति इसके बारे में लॉजिकली समझाया, जीपीएस के उदाहरण को देखकर समझाया, इंटेंशन, अटेंशन, अवेयरनेस और इंस्टिंक्ट, इंटेलेक्ट, इंट्यूशन को कैसे इंटीग्रेट किया जाता है, एक्सपांडेड कॉन्शियसनेस क्या है, और कैसे हमारी जो जीवन की गति है, हम भौतिक गति करते हैं, ग्रॉस बॉडी कॉन्शियसनेस को भी अनुभव करते हैं, लेकिन साथ-साथ हम एक्सपांडेड कॉन्शियसनेस, अपनी चेतना के विस्तृतीकरण को भी हमें अनुभव करना होता है। हमारी चेतना के व्याप को भी बढ़ाते जाना है, तो ही हम जो है जीवन में आध्यात्मिक उन्नति भी कर पाएंगे। अदरवाइज हम अपने जीवन के अंदर जो आपका जो जीवन का ये जो शरीर रूपी हवाई जहाज है वो हमेशा रनवे पर ही दौड़ता रहेगा, भौतिक गति ही करता रहेगा। भौतिक गति भी जरूरी है जीवन में, भौतिक कामयाबी भी जरूरी है, लेकिन साथ-साथ आपकी चेतना का व्याप बढ़ना भी जरूरी है। जब चेतना का व्याप बढ़ेगा तो भौतिक कामयाबी और, और, और बेहतर होती जाएगी बिना कष्ट के। कई बार होता है भौतिक कामयाबी मिलती है लेकिन कष्ट भी बहुत होते हैं, लेकिन अगर आप चेतना के व्याप को भी कैसे बढ़ाया जाए वो भी सीखते हैं तो कामयाबी मिलती है बिना कष्ट के। पेन होगा, चुनौती आएंगी, परमात्मा आपका इम्तिहान लेगा, लेकिन साथ में मार्गदर्शन भी करता है। वो आप Akashic रिकॉर्ड के जरिए उस फ्रीक्वेंसी, जो मार्गदर्शन के रूप में फ्रीक्वेंसी को आप ग्रास्प करके उसको डिकोड कर सकते हैं। मुझे यकीन है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है इसे लाइक करें, अपना कमेंट भी दें और लोगों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद, शुक्रिया।